दिल्ली रोड स्थित Nims International School की ओर से अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस पर स्कूली विद्यार्थियों ने एक जागरूकता रैली निकाली। इस रैली के माध्यम से लोगों को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक किया गया। आइए देखते हैं इस पर हमारी एक खास रिपोर्ट। Nims International School ने 71वें अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस पर आम आदमी के अधिकारों के प्रति जागरूकता रैली निकाली। इस रैली की शुरुआत में छात्र छात्राओं ने नुक्कड़ नाटक के माध्यम से लोगों को प्रेरित किया। जागरूकता कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि Nims Medical College की प्राचार्य डॉक्टर मीनाक्षी शर्मा ने कहा कि आज देश और दुनिया में मानव अधिकारों के प्रति जागरूकता की कमी है।
थप्पड़ मारो, ये सुनना मैं, किसी का कोई अत्याचार नहीं सहना, मारना कैसे, कहाँ मारना है।
इसके लिए मानव अधिकारों का ग्राउंड जीरो लेवल पर प्रचार प्रसार होना चाहिए।
आप भी इतने होशियार बनो, मैडम से मैं चाहूंगी बच्चों को इतना होशियार बने और लड़कों को ये शिक्षा दें कि जैसे आपकी माँ बहन सब हैं घर में, उसी तरह दूसरे बच्चों का भी करें। पहले क्या होता था कि अगर बच्चा कोई गांव में शैतानी करता था तो गांव का कोई भी बड़ा बूढ़ा अगर उसको गाली निकालते हुए देख लेता था, उसको थप्पड़ मारता था या डंडे के मारता था पैर पे कि आइंदा वो कभी नहीं करेगा, और ना उसके घर वाले ना और कोई कुछ नहीं बोलते थे, है ना। प्लीज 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 लड़कियां स्ट्रांग हो जाओ और बच्चे आप लोग अच्छी अच्छी आदत सीखो।
जागरूकता रैली निम्स कैंपस की सभी सड़कों और चौराहों पर निकली और 3 अलग अलग चौराहों पर नुक्कड़ नाटक का मंचन किया गया। इस रैली में मानवाधिकारों के नारे लगाए गए और इसको हरी झंडी दिखाकर dean student welfare doctor Mridula Trehan ने रवाना किया। Nims International School की प्राचार्य रेखा यादव ने बताया कि हमारा स्कूल हर जागरूकता अभियान में बढ़ चढ़कर भाग लेता है। इस रैली में Nims International School के सैकड़ों विद्यार्थियों ने भाग लिया और अपने मन की बात कही। इस अवसर पर NIMS university में पढ़ रहे international student से भी हुई खास बातचीत।
School, and today we are here for a rally, and we are giving a message from this rally that stop child labor and gender discrimination.
तो वहीं आपको बता दें कि इस अवसर पर विश्वविद्यालय के सभी प्राचार्य और Nims International School के सभी शिक्षक और छात्र छात्राएं मौजूद रहे।